हेलो गाइज, मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया था कि ऑफलाइन आप sbi का अकाउंट ब्रांच में जाकर के कैसे अकाउंट ओपन कर सकते हैं, और उसी वीडियो के एंड में मैंने बताया था कि आपका sbi का atm card और cheque book आपके घर में कब तक कितनों दिनों के अंदर पहुंचाया जाएगा। तो मैंने इससे पहले जो अकाउंट ओपन करने का प्रोसेस बताया था, तो मैंने अकाउंट ओपन किया था। तो मेरे अकाउंट ओपन करने के बाद कितने दिनों के बाद मेरे एड्रेस में बाय पोस्ट के ज़रिए से atm card और cheque book पहुंचाया गया है, उसी चीज़ का मैं unboxing करने वाला हूं, क्योंकि मेरे एड्रेस में बाय पोस्ट के ज़रिए से एक लिफाफा के अंदर क्या क्या चीज़ भेजा गया है, इसी का मैं आज unboxing करके आपको दिखाने वाला हूं। वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, वीडियो में बने रहना, वीडियो को स्किप बिल्कुल ही मत करना। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारी चैनल Saoud Ki Tech में नए हो तो नीचे एक लाल बटन है, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और घंटे को दबा करके ऑल पे सेलेक्ट कर देना, ताकि इससे रिलेटेड वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। ये मेरा हाथ में देख सकते हैं, ये sbi account की तरफ से, sbi company की तरफ से एक लिफाफा के अंदर atm card और cheque book by post के जरिए से इस एड्रेस के अंदर पहुंचाया गया है। यानी ये मेरा एड्रेस है, इस एड्रेस के अंदर पहुंचाया गया है। आपका भी जब आएगा इसमें एड्रेस शो होगा, जो बाहर यानी लिफाफा के बाहर ही से दिखाई देगा, इस एड्रेस में मेरा पहुंचाया गया। अब मैं इसको unboxing करके आपको दिखाता हूं कि इस लिफाफा के अंदर मुझे क्या क्या चीज़ दिया गया है, क्या क्या चीज़ मुझे मिला है। इसको unboxing करने के लिए सबसे पहले आपको सही तरीके से इसको फाड़ लेना है, यानी एक ताकि अंदर का चीज़ ना फाड़ जाए। आप देख सकते हैं मैं इसको सही से फाड़ लेता हूं, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं फाड़ चुका हूं। अब मैं इससे एक एक चीज़ को निकाल करके आपको दिखाता हूं कि क्या क्या चीज़ मुझे लिफाफा के अंदर sbi account की तरफ से दिया गया है। पहला चीज़, इसके अंदर एक और लिफाफा है, उसको भी मैं निकाल देता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं एक लिफाफा हो गया जो एक कवर जैसा दिखाई देगा, इसको मैं साइड में रख देता हूं। अब रहता है एक और लिफाफा, जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर भी एक एड्रेस जैसा दिखाई दे रहा है, वही है, बट इसके अंदर भी एक लिफाफा है। अब मैं इसको भी फाड़ लेता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं सही से इसको फाड़ लेता हूँ। फाड़ लेने के बाद इसमें बहुत सारा डॉक्यूमेंट्स आपको नज़र आएगा। जैसा कि अगर मैं पहली चीज़ निकालूं, एक डॉक्यूमेंट्स मैं निकालता हूं, ये एक डॉक्यूमेंट्स है, ये एक आपको सर्टिफिकेट जैसा डॉक्यूमेंट्स दिखाई देगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ये SBI का सर्टिफिकेट जैसा एक लेटर दिखाई देगा। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, रीडिंग कर लेना है। अगर आपको कुछ समझ में आता है, इंग्लिश में है, बहुत लोगों को समझ में नहीं आएगा, अगर आपको समझ में आता है तो पढ़ लीजिएगा, वरना ये कोई काम का नहीं है। इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। अब रहता है और एक डॉक्यूमेंट्स, अब मैं देख लेता हूँ। एक पन्नी जैसा है, यानी स्टिकर जैसा आपको दिया गया है। आप जैसे देख सकते हैं मैं इन्हें इसको निकाल लिया हूँ। इसमें आपको क्या क्या करना है, यानी आपको अगर कोई ATM card से बिल पेमेंट करना हो, यानी डेबिट कार्ड से मशीन रखा होता है, तो इसका जानकारी इस पेपर के अंदर दे गया है। उसके बाद फ़ोटो वगैरह लगा करके भी समझाया गया है, तो ये आप रीडिंग कर लीजिएगा अपने हिसाब से। इसको भी मैं साइड में दिखा रख देता हूँ। अब रहता है दूसरा पेज में निकाल देता हूँ। इसमें एक आपको बुक जैसा दिखाई देगा, जैसे देख सकते हैं यहाँ पे एक बुक जैसा मिल जाता है। इसके अंदर आपको बहुत सारे चीज़ लिखा हुआ मिल जाएगा। आप देख सकते हैं ये भी एक बुक है, यानी ATM card को, cheque book को कैसे यूज़ करना है। उसके बाद जो भी है इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। आप अपने हिसाब से इसको रीडिंग कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, अगर समझ में आता है तो मैं इसको साइड में रख देता हूँ। अब दूसरा जो डॉक्यूमेंट्स है वो मैं निकालता हूँ, देखता हूँ क्या है। मेरा जो असल चीज़ है वो अब तक तो निकल के नहीं आ रहा है, क्योंकि मेरा असल चीज़ है ATM card और cheque book, जिसका इंतज़ार मैं 11 दिन से कर रहा था। अब देख सकते हैं और एक बुक जैसा है, यानी पासबुक जैसा एक और किताब जैसा मिल गया है। इसके अंदर भी आपको बहुत चीज़ पढ़ने के लिए मिल जाएगा, यानी ATM card, cheque book कैसे भरना है, कैसे इससे पैसा विड्रॉल करना है, कैसे निकालना है, तो इसको भी आप रीडिंग कर लीजिएगा। इसको भी कोई काम का नहीं है, इसको भी मैं इस साइड में रख देता हूँ। उसके बाद मेरा लिफाफा के अंदर से अब क्या निकलता है मैं देख लेता हूँ। हाँ, एक चीज़ निकल रहा है, cheque book. आप देख सकते हैं ये 12 पेज का cheque book आपको एक साल के लिए दिया गया है। देख सकते हैं ये मेरा cheque book है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं cheque book के अंदर क्या क्या चीज़ है, मैं उसको आपको दिखा देता हूँ। ये फर्स्ट पेज है, यानी ये आपका एड्रेस वगैरह है। उसके बाद आपका cheque book का यहाँ से शुरू हो जाता है। 12 पेज का है और एक साल का वैलिडिटी है। जैसे आप देख सकते हैं ये मेरा cheque book है, यानी 11 दिन के अंदर अंदर मेरा एड्रेस पे बाय पोस्ट के ज़रिए से cheque book और पहुंचा दिया गया। अब दूसरा चीज़ है जिसके लिए मैं मरता था, यानी ये फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम वगैरह यूज़ नहीं कर पाता था, यानी ATM card, उसको मैं तलाश कर रहा हूँ लिफाफा के अंदर। ये हो गया आपका cheque book जो 11 दिन के अंदर इसी लिफाफा के अंदर आपको पहुंचा दिया जाएगा। इसको भी मैं साइड में रख देता हूं। अब बचता है ATM card, देखते हैं कि है कि नहीं है। अब मैं एक ही लिफाफा और एक ही चीज़ बचा है, एक लिफाफा हो गया, इससे मैं निकाला हूँ इसको। अब इसमें कोई चीज़ नहीं है, इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। अब बचता है एक पेज, इसके अंदर मैं देखता हूँ थोड़ा, तो इसमें कुछ कड़ा कड़ा जैसा लग रहा है, तो मुझे लग रहा है कि इसी के अंदर ATM card होगा। तो मुझे खुशी हो रही है कि 11 दिन के अंदर मुझे ATM card मिल रहा है और मैं फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम ETC use कर सकता हूँ। अब मैं इसको ओपन करके देख लेता हूँ।
ओपन करने के बाद देखता हूँ क्या है, देखते हैं, ओपन इसको कर लेते हैं। इसमें एक फेविक्विक जैसा लगा रहता है, इसको ओपन कर लीजिएगा। अब देख सकते हैं मेरा ATM card मेरे हाथ में आ चुका है। और वो भी ATM card कैसे आया जानते हैं, एक लिफाफा के अंदर घुस के आया। अब इसका भी मैंने अभी सीन नहीं किया हूँ कि कैसा है नहीं है। अब मैं लिफाफा के अंदर से आपको निकल करके दिखा रहा हूँ। जैसे देख सकते हैं ये एक लिफाफा की ATM card का पिन कैसे बनाना है, ATM card का अगर पहले में मरतबा यूज़ कर रहे हैं तो कैसे यूज़ करना है, इसमें आपको सारा चीज़ देखने के लिए मिल जाएगा। आपका अकाउंट नंबर, आपको QR barcode भी मिल जाएगा कि नकली है कि असली है। ये सारी चीज़ बारकोड को स्कैन करके आप चेक कर सकते हैं। आपका नाम, एड्रेस, बैंक अकाउंट सारा चीज़ इसमें लिखा रहेगा। अब आता है SBI का ATM card. ATM card भी जो आया है ना तो लिफाफा के अंदर बंद होकर के आया है। इतना सेफ्टी के साथ SBI काम करता है। तो मैं लिफाफा के अंदर से निकालता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा लिफाफा के अंदर से ATM card निकल रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं ATM card निकल चुका है। ये है मेरा SBI का ATM card जो मैं आपको पूरा शो नहीं करवा सकता, लेकिन ये मेरा SBI का ATM card account open होने के 11 दिन बाद मेरे एड्रेस में बाय पोस्ट के जरिए पहुंचाया गया है। अब इसका जो पिन क्रिएट करना है वो आपको SBI का किसी भी ATM machine पे चला जाना है और आपको इसके बारे में एक वीडियो देख लेना है कि SBI के ATM pin कैसे क्रिएट किया जाता है। वो देख लेने के बाद आप ATM machine पे चले जाइए, वहां डाल करके आप अपना SBI का पिन जनरेट कर लीजिए। उसके बाद आप अपना SBI के ATM से पैसा विड्रॉल कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने आपको सारा चीज़ unboxing करके दिखा दिया कि SBI में जो 11 दिन के बाद आपके एड्रेस पे बाय पोस्ट के जरिए से ATM card और cheque book पहुंचाया जाता है, उसके अंदर आपको क्या क्या दिया जाता है, वो चीज़ मैंने क्लियर कर दिया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और हमारे चैनल में नए हो तो एक लाइक ज़रूर करना। धन्यवाद।